ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, तुलसी विवाह सनातन धर्म में तुलसी विवाह बहुत विशेष महत्व रखता है। Kartik Mass की एकादशी तिथि, शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि जिसे कि Dev Uthani Ekadashi कहा जाता है, इस दिन जब शालिग्राम स्वरूप और तुलसी का विवाह संपन्न कराया जाता है, उसके बाद ही सनातन धर्म में सभी प्रकार के शुभ और मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। जैसे कि चातुर्मास में जब भगवान श्री हरि विष्णु शयन अवस्था में होते हैं, उस समय में किसी भी प्रकार के शुभ और मांगलिक कार्य सनातन धर्म में वर्जित माने गए हैं। विवाह, जनेऊ, मुंडन या गृह प्रवेश इत्यादि कार्य इस चातुर्मास के दौरान नहीं किए जाते हैं। तो जब भगवान श्री हरि विष्णु शयन अवस्था से जागृत अवस्था में आते हैं Dev Uthani Ekadashi के दिन, तब भगवान श्री हरि विष्णु के शालिग्राम स्वरूप का विवाह संपन्न कराया जाता है तुलसी के साथ, और इसके साथ ही सनातन धर्म में सभी प्रकार के शुभ और मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। इसलिए सनातन धर्म में Dev Uthani Ekadashi और तुलसी विवाह का बहुत अधिक महत्व माना गया है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि तुलसी विवाह साल 2021 में कब है, 14 नवंबर या 15 नवंबर, क्योंकि बहुत से लोगों के प्रश्न आ रहे हैं कि 14 नवंबर को Dev Uthani Ekadashi है जो कि रविवार का दिन है, और रविवार के दिन न तो तुलसी की पूजा की जाती है ना ही तुलसी का स्पर्श किया जाता है। तो इस दिन हम तुलसी का विवाह कैसे संपन्न कराएं? इसके साथ ही आपके प्रश्न है कि कोई बहुत ही आसान विधि बताएं जिसके द्वारा हम घर में ही स्वयं से ही, अगर हम ब्राह्मण ना बुलाना चाहें तो किस प्रकार से तुलसी और शालिग्राम का विवाह संपन्न कराएं ताकि संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो और किसी भी कामना से हम तुलसी और शालिग्राम का विवाह करें, पूजा करें तो वो हमारी कामना पूर्ण हो। इसके लिए कोई बहुत सरल विधि बताइए। तो बहुत ही आसान विधि मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ तुलसी विवाह की, जो कि हर व्यक्ति अपने घर में ही कर सकता है। स्वयं से परिवार के सदस्यों के साथ ही आप इस विधि से माँ तुलसी और शालिग्राम का विवाह संपन्न करके संपूर्ण फल प्राप्त कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तुलसी विवाह से संबंधित संपूर्ण संशय मैं आपके दूर करने वाली हूँ। कब होगा तुलसी विवाह और कब शुभ मुहूर्त है इस विवाह का, इसके साथ ही किस विधि से तुलसी विवाह करें जिससे कि संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो। तो वीडियो को पूरा देखिए और अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, धार्मिक शास्त्रों में तुलसी विवाह के बहुत अधिक शुभ फल बताए गए हैं। तुलसी विवाह कराने से कन्यादान के समान पुण्यफल की प्राप्ति होती है। इसलिए जिनकी कोई कन्या संतति नहीं होती है, वो माँ तुलसी को अपनी कन्या मानकर शालिग्राम के साथ विवाह संपन्न कराते हैं। विधि विधान से ब्राह्मण को बुलाकर पूरे धूमधाम से ये विवाह संपन्न कराया जाता है और सभी प्रकार की सामग्री जो हम एक कन्या को देते हैं दान स्वरूप में या फिर उपहार स्वरूप में, वो सभी सामग्री किसी ब्राह्मण को देकर तुलसी को दान किया जाता है। इस प्रकार से जो भी व्यक्ति तुलसी दान करके और सभी सामग्री के साथ तुलसी का दान करता है, धूमधाम से रिश्तेदारों को बुलाकर जो तुलसी विवाह संपन्न कराते हैं, उन्हें कन्यादान के समान पुण्यफल की प्राप्ति होती है। अगर आपकी कोई संतान नहीं है और आप संतान की कामना रखते हैं, बहुत अधिक देर हो गई है संतान प्राप्ति में, तो पति पत्नी दोनों को Dev Uthani Ekadashi के दिन व्रत धारण करना चाहिए, भगवान श्री हरि विष्णु का विधि विधान से पूजा करना चाहिए। इसके साथ ही शालिग्राम और माँ तुलसी का विवाह संपन्न कराना चाहिए। शालिग्राम और तुलसी का विवाह अगर कोई भी दंपत्ति सच्चे मन से करता है तो उसकी संतान प्राप्ति की कामना अवश्य पूर्ण होती है। तो जिनकी संतान नहीं है उन्हें जरूर आज के दिन शालिग्राम और तुलसी का विवाह संपन्न करके उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। दाम्पत्य जीवन में परेशानी आ रही है, पति पत्नी के रिश्ते मधुर नहीं हैं, अगर आप तुलसी विवाह कराते हैं, Dev Uthani Ekadashi पर तुलसी की पूजा करते हैं, शालिग्राम की विधिवत पूजा आराधना करते हैं, तो पति पत्नी के रिश्ते मधुर होते हैं, पति पत्नी के रिश्तों में मिठास आती है। विवाह में बहुत अधिक विलंब हो रहा है तो आज के दिन शालिग्राम और तुलसी का पूजन अवश्य कीजिए। सच्चे मन से शालिग्राम और तुलसी के पूजन करने मात्र से ही विवाह में आ रही सभी बाधाएं दूर होती हैं, योग्य और सुंदर जीवन साथी की प्राप्ति होती है। अपार धन संपदा चाहिए, तुलसी और शालिग्राम का पूजन कीजिए। कोई भी आपकी कामना हो, अगर आप Dev Uthani Ekadashi पर तुलसी शालिग्राम का विवाह कराते हैं, पूजन करते हैं विधि विधान से, तो वो आपकी कामना अवश्य पूर्ण हो जाती है, क्योंकि तुलसी विवाह कराने से जन्म जन्मांतर के पाप नष्ट हो जाते हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण माना गया है सनातन धर्म में तुलसी विवाह कराना। अब जानते हैं कि साल 2021 में तुलसी विवाह का दिन कौन सा है, किस दिन हमें तुलसी का विवाह संपन्न करना है। दोस्तों, 14 नवंबर को रविवार के दिन Dev Uthani Ekadashi तिथि है। आज के दिन व्रत धारण किया जाएगा Dev Uthani Ekadashi का। हालांकि कई जगहों पर, कई मंदिरों में भी 15 नवंबर के दिन भी Dev Uthani Ekadashi का व्रत धारण किया जाएगा, लेकिन 15 नवंबर को द्वादशी तिथि है और द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जा रही है 15 नवंबर को छह बजकर उनतालीस मिनट से और समाप्त हो रही है 16 नवंबर को सुबह आठ बजकर एक मिनट पर। तो 16 नवंबर के दिन द्वादशी तिथि समाप्त हो जाएगी और कई लोग 15 नवंबर को भी व्रत धारण कर रहे हैं। तो ये अपनी अपनी मान्यता है, दोनों ही दिन बहुत श्रेष्ठ हैं, दोनों ही दिन व्रत धारण किए जा सकते हैं जैसा आपके परिवार में हो रहा है। आप बिल्कुल मन में कोई भी संशय न रखकर 14 नवंबर को भी चाहें तो व्रत धारण कर सकते हैं और 15 नवंबर को भी व्रत धारण कर सकते हैं। कई लोग तो दोनों दिन ही व्रत धारण कर रहे हैं, तो ये सबकी अपनी मान्यता है। लेकिन रविवार के दिन एकादशी तिथि है जो हम व्रत करने वाले हैं एकादशी का, तो रविवार के दिन तुलसी पूजन नहीं होगा, तुलसी में जल नहीं दिया जाता, तुलसी को स्पर्श नहीं कराया जाता। तो आज हम तुलसी का विवाह संपन्न नहीं करेंगे। तुलसी का विवाह हम संपन्न करेंगे 15 नवंबर के दिन, सोमवार के दिन।
दोस्तों, इस बार 15 नवंबर को ही तुलसी विवाह का शुभ दिन है। वैसे शास्त्रों के अनुसार Dev Uthani Ekadashi से लेकर और पूर्णिमा तिथि तक, कार्तिक पूर्णिमा तक किसी भी दिन तुलसी का विवाह संपन्न कराया जा सकता है। तो द्वादशी तिथि के दिन, सोमवार के दिन आप माँ तुलसी का विवाह संपन्न कराएं शालिग्राम स्वरूप के साथ। और शाम के समय तुलसी विवाह संपन्न कराया जाता है। दोस्तों, शाम के समय ही तुलसी का पूजन करके विवाह संपन्न कराया जाता है। तो दिन से ही तैयारियां शुरू हो जाती हैं। जैसे कि तुलसी का विवाह संपन्न करना है आपको, तो आप प्रातःकाल जल्दी उठते हैं, घर की साफ सफाई करते हैं। जहाँ पर हमने तुलसी की स्थापना करनी है, तुलसी के गमले को और शालिग्राम को रखना है, उस जगह की साफ सफाई करनी बहुत आवश्यक होती है। पूरे घर की साफ सफाई कर लीजिए। उस जगह पर जहां आपको तुलसी विवाह करना है, तुलसी का गमला रखना है, शालिग्राम को रखना है, गंगा जल छिड़के वहां पर, और वहां पर आपको चौकी लगानी है, दो चौकी लगानी है। दोस्तों, मैं अब एक आपको बहुत आसान विधि बता रही हूँ जो आप स्वयं से परिवार में कर सकते हैं। किसी भी ब्राह्मण को अगर आप नहीं बुलाना चाहते हैं, समर्थ नहीं है ब्राह्मण बुलाने में, तो आप इस विधि से स्वयं से ही घर में तुलसी और शालिग्राम का विवाह कर सकते हैं और पूर्ण फल तुलसी विवाह का आपको प्राप्त होता है इस विधि से अगर स्वयं से भी करते हैं तो। तो आप क्या करेंगे कि आप एक जगह पर जहाँ पर आपको तुलसी रखनी है उस जगह की साफ सफाई कर लीजिए, दो चौकी बिछा लीजिए। छोटी छोटी जो पूजा वाली चौकी होती है, एक पर आपको तुलसी का गमला रखना है, दूसरे पर शालिग्राम को स्थापित करना है। शाली तुलसी का जो गमला है, पहले आप उस गमले को गेरू से रंग दीजिए। मतलब किसी भी तरह से उसकी साफ सफाई करनी होती है, उसके बाद हमें गेरू से रंगने का मतलब होता है साज सजावट करना। जैसे विवाह हो रहा है तुलसी का, तो हमें उनकी साज सजावट का विशेष ध्यान रखना है। तो गमले को साफ कर लीजिए, गमले को गेरू से रंग दीजिए और चौकी के ऊपर तुलसी जी को स्थापित कीजिए। आप एक मंडप तैयार कर लीजिए, गन्ने से मंडप तैयार किया जाता है या फिर केले के द्वारा भी, केले के तनों को भी आप एक साथ रख के मंडप तैयार कर लेते हैं। अगर एक मंडप का आकार हम देते हैं तो एक बहुत ही शुभ फल देने वाला एक दिखता भी है कि यहाँ पर विवाह संपन्न हो रहा है। जैसे कि एक नॉर्मली हम शादी विवाह कराते हैं तो मंडप तैयार करते हैं, उसी प्रकार से आपको तुलसी और शालिग्राम के लिए एक विवाह का मंडप तैयार करना है गन्ने के द्वारा, अगर संभव हो तो। अगर ऐसा नहीं है तो भी कोई बात नहीं, आप साफ सफाई करके तुलसी और शालिग्राम का गमला वहां पर, तुलसी का गमला रख दीजिए, शालिग्राम को एक आसन के साथ चौकी पर विराजमान कर दीजिए। शालिग्राम की चौकी पर आपको पीला वस्त्र बिछाना है और माँ तुलसी की चौकी पर आपको लाल वस्त्र बिछाना है। इसके साथ ही जब आप ये दोनों चौकियां सजा लेते हैं तो वहां पर आपको एक दीप कलश स्थापित करना है। मतलब आपको एक पात्र लेना है जिसमें आपको जल भरना है। उस जल में आपको थोड़ा सा अक्षत और पुष्प डालना है, बहुत कुछ उस जल के अंदर नहीं डालना है। शुद्ध जल, गंगा जल से आप कलश को भर के उस पर पंच पल्लव रख दें और उसके साथ ही आप उस पर एक दीपक प्रज्वलित करके रख दीजिए।
दोस्तों, किसी भी शुभ कार्य में सर्वप्रथम गणेश जी का पूजन किया जाता है, तो आप गणेश जी का पूजन कर लीजिए। इसके लिए आपके घर, घर में अगर गणेश जी की प्रतिमा है, छोटी सी मूर्ति है, तो आप उनके, उनको भी लाकर वहां स्थापित कर सकते हैं। नहीं तो एक सुपारी पर कलावा लपेटकर थोड़े से चावल रखकर चावल में उस सुपारी को स्थापित करके विधिवत उनका पूजन कर दीजिए। पंचोपचार जैसे धूप, दीप, अक्षत, स्नान इत्यादि कराकर आप गणेश जी का सर्वप्रथम पूजन कर लीजिए। उसके बाद शालिग्राम और तुलसी का पूजन किया जाता है, क्योंकि इनका विवाह संपन्न कराना है। दोनों की विधिवत पूजन करें। हल्दी की भी रस्म होती है इसमें, तो इसके लिए थोड़े से कच्चे दूध में हल्दी मिलाकर और फूल के द्वारा हम शालिग्राम पर और तुलसी पर छींटे डालते हैं। इसके बाद हम उन्हें रोली अर्पित करते हैं, स्नान इत्यादि कराते हैं, वस्त्र चढ़ाते हैं। सुहाग की सभी सामग्रियां जैसे कि लाल चुन्नी चाहिए जो माँ को अर्पित करनी है आपको, चूड़ियाँ चाहिए, बिंदी चाहिए और भी सामग्री अगर सुहाग की आप सारी सामग्री अर्पित करते हैं, सोलह सामग्री जैसे कि महावर, लिपस्टिक और नेल पेंट, सभी सामग्री आप माँ तुलसी के चरणों में अर्पित करें। और साड़ी भी लपेटी जाती है बहुत सी जगहों पर, तो इस तरह से सजाया जाता है जैसे कि साक्षात माँ वहाँ पर खड़ी हो। थोड़ा सा ऊंचा गमला स्थापित करके और उसके ऊपर साड़ी लपेटकर विधिवत उनको एक स्त्री की तरह सज्जि-, सुसज्जित किया जाता है। उसके बाद शालिग्राम के साथ उनका विवाह संपन्न कराया जाता है। तो ये भक्तों की अपनी श्रद्धा है, सामर्थ्य है। अगर आपसे संभव हो तो ऐसा जरूर करें, नहीं तो लाल चुन्नी तो अवश्य माँ को अर्पित करनी है। इसके बाद जब विधिवत आप पूजन कर लेते हैं, जैसे कि धूप, दीप, पुष्प सभी चीज़ें उन्हें अर्पित करनी है। उसके बाद सभी चीज़ें अर्पित करके जब आप पूजा कर लेते हैं, प्रार्थना कर लेते हैं, ऐसा करें कि कुछ समय तक आप बैठकर वहाँ पर मंत्र जप करें तो बहुत अच्छा रहता है। कहा जाता है कि आज तुलसी और शालिग्राम की पूजा के समय अगर हम विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं, विष्णु चालीसा का पाठ कर सक-, करते हैं, या फिर माँ तुलसी के नामों का स्मरण करते हैं, तुलसी स्तोत्र का पाठ करते हैं, तो बहुत अधिक पुण्यफल की प्राप्ति होती है। तो थोड़े समय जैसे पूजा कर रहे हैं आप, धूप दीप अर्पित कर रहे हैं, उसके बाद आसन बिछाकर वहाँ बैठकर और एक मंत्र कोई सा भी जो आप करना चाहें, जो भी आप मंत्र जपना चाहें, अगर आप सहस्त्र नाम नहीं पढ़ पाते हैं तो आप सिर्फ ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र के द्वारा भी पूरी पूजा संपन्न कर सकते हैं। माँ तुलसी का ध्यान करते हुए ओम तुलसी देव्यै नमः इस मंत्र का जप करते रहें। इस तरह से आपको पूजा संपन्न करनी है। उसके बाद शालिग्राम की जो चौकी होती है उसे अपने हाथ में लेकर सात बार परिक्रमा करनी होती है। लेकिन ये जो शालिग्राम की चौकी उठाते हैं वो किसी पुरुष सदस्य को ही उठानी चाहिए और तुलसी के चारों तरफ सात बार परिक्रमा करनी होती है। इस तरह से आप माँ तुलसी और शालिग्राम का विवाह संपन्न करते हैं। पूजा पूर्ण हो जाती है आपकी, तो आप माँ तुलसी और शालिग्राम की आरती जरूर करें, सुख सौभाग्य की कामना करें, क्योंकि आपने विवाह संपन्न कर लिया है। आपको माँ तुलसी और शालिग्राम का आशीर्वाद अवश्य प्राप्त होगा। पूजा पूर्ण होने के बाद जो भी प्रसाद आपने माँ तुलसी को अर्पित किया है उस प्रसाद का वितरण करें अपने परिवार के सभी सदस्यों के साथ। इसके साथ ही दोस्तों एक चीज और बताना चाहूंगी, जब आप तुलसी का विवाह कर रहे हैं, परिवार के सभी सदस्य ऐसा मन में धारणा जरूर रखें कि आज तुलसी विवाह है, उसी प्रकार से उत्साह से इस विवाह में शामिल हों। जैसे कि आप नॉर्मली शादी ब्याह में जाते हैं और पूरी तरह से सुसज्जित होकर, अच्छे कपड़े पहनकर और तैयार होकर शादी में शामिल होते हैं, उसी प्रकार से आपको तुलसी विवाह में भी सपरिवार शामिल होना चाहिए। अगर आपकी इच्छा हो तो आप अपने कुछ रिश्तेदारों को भी बुला सकते हैं, नहीं तो सिर्फ परिवार के जो भी सदस्य हैं, दो सदस्य हैं, चार सदस्य हैं या और भी अधिक सदस्य हैं, सब लोग इस विवाह में शामिल हों, इस बात का ध्यान रखें। सब मिलकर माँ तुलसी का विवाह संपन्न कराएं और सब मिलकर माँ तुलसी की आरती करें, तभी इस विवाह का हमें संपूर्ण फल प्राप्त होता है। तुलसी और शालिग्राम के विवाह में किस चीज़ का भोग लगाना चाहिए? देखिए, घर में हर चीज़ बनाइए, जैसे कि पूरियाँ बना सकते हैं, हलवा बना सकते हैं, खीर बना सकते हैं, सब्जी बना सकते हैं, हर तरह के पकवान आप बना सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो। इसके अलावा आप मिठाई मंगवा सकते हैं, जैसे कि सफ़ेद मिठाई का भोग लगा सकते हैं, पीली मिठाई शा-, शालिग्राम जी को चढ़ती है तो आप वो उसका भोग लगा सकते हैं। इसके साथ ही फलों का भोग लगा सकते हैं, जो भी आपके पास सामर्थ्य हो, संभव हो, उपलब्ध हो, उसके हिसाब से हर वस्तु का भोग इस विवाह में लगाया जा सकता है। सात्विक होनी चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखें। मतलब किसी भी प्रकार से लहसुन प्याज इत्यादि प्रयोग ना करें आज के भोजन में, तो बहुत अच्छा रहेगा। हर कोई शाम के समय, जो शाम का संध्या समय होता है, उसी समय विवाह संपन्न कराया जाता है तुलसी का, लेकिन तैयारियां सुबह से ही प्रारंभ हो जाती हैं। तो सुबह से ही घर की साफ सफाई करना, सभी परिवार के जो सदस्य हैं वो स्नान इत्यादि करके साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके विवाह में शामिल होने के लिए उस समय पर उपलब्ध हों, ऐसी अपने मन में धारणा रखें और सब कोशिश करें कि इस विवाह में शामिल हों। सब अपने मन की कामना कहें। जब आप विवाह पूर्ण कर लेते हैं तो सबके मन की जो भी इच्छाएं हों शालिग्राम से, माँ तुलसी से प्रार्थना करें। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन माँ तुलसी और शालिग्राम की पूजा करने के बाद, इस प्रकार से विवाह संपन्न कराने के बाद आप जो भी माँ तुलसी से मांगते हैं, श्री हरि विष्णु से मांगते हैं, वो आपकी कामना अवश्य पूर्ण होती है। और तुलसी विवाह आप स्वयं से संपन्न करा रहे हैं, चाहे आपने ब्राह्मण को नहीं बुलाया है तो भी ब्राह्मण के निमित्त आपको दान की सामग्री जरूर निकालनी है। दान हम किन चीज़ों का कर सकते हैं? किसी भी चीज़ का जो आप दान करना चाहें। भोजन की सामग्री दान कर सकते हैं, सुहाग की सामग्री दान कर सकते हैं, ब्राह्मण के निमित्त आप वस्त्र का दान कर सकते हैं। दक्षिणा के साथ अपनी सामर्थ्य के अनुसार जो भी आपकी इच्छा हो, फल, सब्जियां, अनाज, इन सभी चीज़ों का दान, कम से कम एक व्यक्ति के खाने का भोजन तो ज़रूर होना चाहिए दान के लिए। इसके अलावा अगर आप वस्त्र का दान कर सकते हैं, बर्तनों का दान कर सकते हैं तो अत्यंत ही श्रेष्ठ होगा। Dev Uthani Ekadashi और तुलसी विवाह जो भी संपन्न कराते हैं उनकी सबकी कामना पूर्ण होती है, लेकिन इसमें दान अत्यंत आवश्यक होता है। आप जो भी दान करते हैं उसका कई गुना होकर फल आपको प्राप्त होता है जन्म जन्मांतर तक। तो आप दान की सामग्री अपनी शक्ति, सामर्थ्य और अपनी इच्छा के अनुसार रखें। कुछ दक्षिणा के साथ आप किसी ब्राह्मण को भिजवा दीजिए, चाहे तो आज ही या फिर अगले दिन आप भिजवा सकते हैं।
इसके साथ ही दोस्तों, अब अगर आपका कोई और भी प्रश्न हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। और अधिक अगर मैं अब प्रश्नों को लेती हूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो अगले जो आपके प्रश्न होंगे उनके लिए आगे आपको वीडियो मिल जाएगी। प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में मुझे दे दीजिए। आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।